Hello and welcome everyone, स्वागत है आप सभी का इंडिया के नंबर वन एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Unacademy पर। ये है Unacademy का Unacademy UPSC और आप देख रहे हैं मुझे यानी कि Durgesh Nandan को। Unacademy UPSC पर डेली रात के नौ बजे मैं लेकर आता हूं आपके लिए daily newspaper analysis. Daily newspaper analysis में हम करते हैं The Hindu, Indian Express और PIB से रिलेटेड न्यूज़ को, है ना, कवर। तो चलिए आज का जो अपडेट है The Hindu में, Indian Express में और PIB में, उनमें से जो सबसे इम्पॉर्टेंट अपडेट्स हैं हमारे प्रीलिम्स और मेंस के लिए, उन पर ज़रा एक बार नज़र डाल लें फटाफट से, ठीक है। आइए फटाफट से शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं यहाँ पर, ठीक है। तो let us quickly start. तो एजेंडा ऑफ the day में आज हमेशा की तरह रहने वाला है, आज हम बस एडिटोरियल्स नहीं करने वाले हैं मेंस के, है ना। एडिटोरियल्स आज हम नहीं करेंगे, आज वाले एडिटोरियल्स कल की सेशन में कवर करेंगे, ठीक है। आइए देखते हैं। चौबीस तारीख जो है, चौबीस तारीख से अपना बैच शुरू हुआ था यहाँ पे, है ना। नए बैचेस तीन तारीख से भी शुरू हो रहे हैं, थर्ड ऑफ मार्च से। थर्ड ऑफ मार्च से जो बैच शुरू हो रहे हैं, आप इन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि थर्ड ऑफ मार्च मतलब आज, आज से ही बैच शुरू है, तो you can join these batches और ईजीली आपका यहाँ पर कंप्लीट कोर्स कवरेज भी होगा, किसी प्रकार की समस्या भी नहीं होगी। तो सारी फैसिलिटीज़ यहाँ पर अवेलेबल होंगे, है ना। तो कंप्लीट कोर्स का कवरेज है यहाँ पे, कंप्लीट सिलेबस का कवरेज है, इंडिया के बेस्ट एडुकेटर्स आपको पढ़ा रहे हैं, test series, quizzes, doubt session, सारी चीज़ें एक ही जगह पर है। एक Subscription में अनलिमिटेड एक्सेस मिल रहा है, तो और क्या चाहिए भाई साहब, ठीक है। कैमरा में आ जाए, चलिए ठीक है, कैमरा में आ जाएंगे, आप चिंतित ना हो, आप चिंतित ना हो, मैं कल से कैमरे में आ जाऊँगा, ठीक है। आप लोगों को जैसे पसंद आए वैसे कर लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। DNLIVE use करने से टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलता है आपको, है ना, और आपको मेरा सपोर्ट, मेरा गाइडेंस तो मिलता ही रहेगा। वन ईयर का जो फ़ी है वो है फोर्टी नाइन थाउजेंड, टू ईयर का फ़ी है सेवेंटी टू, थ्री ईयर का फ़ी है नाइन्टी थाउजेंड। टेन परसेंट डिस्काउंट के बाद फ़ी हो जाती है ये, ठीक है। चलिए तो आइए फटाफट से शुरू करते हैं अपडेट्स आज के। प्री प्लस में इसमें सबसे पहला अपडेट है कोलंबो के पोर्ट के बारे में, है ना। तो श्रीलंका का कोलंबो और कोलंबो का जो पोर्ट है उसका वेस्ट कंटेनर टर्मिनल, है ना, ये है न्यूज़ में। क्यों? क्योंकि श्रीलंका के कैबिनेट ने, है ना, श्रीलंका के कैबिनेट ने, वहाँ के मंत्रिमंडल का जो कैबिनेट होता है उसने अप्रूव कर दिया है प्रपोजल टू डेवलप कोलंबोज, है ना, west ports west container है ना, कंटेनर टर्मिनल। तो कोलंबो के पोर्ट का वेस्ट कंटेनर टर्मिनल जो है वो डेवलप करने की इजाज़त श्रीलंका ने दे दी है। ध्यान करने वाली बात यह है कि ये पोर्ट जो है, ये टर्मिनल जो है, ये इंडिया और जापान जॉइंट वेंचर के रूप में डेवलप कर रहे हैं। अब आप देख लीजिए, हम बात कर रहे हैं इंडियन ओशन रीजन की, और एक प्रोजेक्ट इंडिया और जापान दोनों मिलकर करने की कोशिश कर रहा है, तो स्ट्रैटेजिक सिग्निफिकेंस के बारे में आप खुद समझ जाइए, है ना। आपको देख के ही पढ़ने में इंटरेस्ट आता है। बाकी लोगों का क्या ओपिनियन है, ऐसे बढ़िया है या वैसे बढ़िया है? आप जैसा बोलेंगे वैसा कर लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। आप जैसा बोलेंगे वैसा कर लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए, तो अपना ओपिनियन ज़रूर बता दीजिएगा। आप जैसा बोलेंगे मैं वैसा कर लूँगा, मेरे लिए दोनों ही बराबर हैं, है ना, मुझे कोई समस्या नहीं है। चलिए, तो this proposal comes after Sri Lanka had pulled out of 2019 tripartite agreement, है ना। तो श्रीलंका ने एक्चुअली 2019 में, है ना, विड्रॉ कर लिया था, बोला था कि भैया हम नहीं हो सकते, हम नहीं कर सकते, है ना। तो वहाँ पे भी इंडिया, जापान और श्रीलंका तीन पार्टीज़ के बीच में समझौता की बात थी, ठीक है। पहले वाला सही था, सोनू कुमार कह रहे हैं सर सामने से, सामने से, ठीक है जी, अच्छा आज मैनेज कर लो, कल से सामने से आ जाएंगे, है ना। आपकी जैसी इच्छा वैसा कर लेंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आपकी जैसी इच्छा वैसा कर लेंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, है ना। तो this proposal comes after Sri Lanka had pulled out of 2019 tripartite agreement with India and Japan to develop east, है ना, कंटेनर टर्मिनल। तो ईस्ट कंटेनर टर्मिनल के लिए तो पहले ही क्या हो चुका है, मनाही हो चुकी है, है ना, पहले ही मनाही हो चुकी है। अरे दर्शन कल से दे देंगे बाबा, आज तो रुक जाओ, आज तो पढ़ लो, आज तो पढ़ लो मेरे भाई, आज पढ़ लो, चलो आ जाओ अच्छे बच्चे, है ना, चलो आज पढ़ लो। चलो, तो ईस्ट कंटेनर टर्मिनल के लिए पहले ही दो, चाइना, चाइना कह रहे हैं, जो हमारा साथी है श्रीलंका, श्रीलंका के साथ हमारा डिसएग्रीमेंट हो गया था, है ना। अब वेस्ट कंटेनर टर्मिनल के लिए श्रीलंका मान गया है। लोकेशन कहाँ है इसका? स्ट्रेटेजिकली बेस्ड है ये next to Chinese run Colombo international terminal, है ना। तो पास में ही चाइना, चाइना के द्वारा जो चलाया जा रहा है कोलंबो इंटरनेशनल कंटेनर टर्मिनल वो है, और यही इसका मेन पॉइंट है, है ना। अब आप समझ गए कि इंडिया और जापान यहाँ पर क्यों है। तो बेसिकली जो पर्पस है वो है बैलेंस करना, है ना, चाइना को बैलेंस करना यहाँ पर पर्पस है, ठीक है। इसी एजेंडा से ये सारी चीज़ें की जा रही हैं। किस मॉडल को अपनाएंगे यहाँ पर? तो यहाँ पर अपनाया जाएगा बीओटी मॉडल, है ना। यहाँ पर अपनाया जाएगा BOT model, build operate and transfer, ठीक है। बीओटी मॉडल जिसको आप क्या कहते हैं, build operate and transfer model.
अगले 35 वर्षों के लिए, है ना। चलिए, अगले 35 वर्षों के लिए बीओटी मॉडल। इन्वेस्टर्स कौन है यहाँ पर? इस प्रोजेक्ट के लिए Sri Lanka has asked India and Japan to nominate the investors, है ना। तो श्रीलंका और जापान जो है वो इन्वेस्टर्स को नॉमिनेट करेंगे, पर ना ही इंडिया ने ना ही जापान ने ऑफिशियली अभी इस ऑफर पर कमेंट किया है, ठीक है। Earlier India had approved Adani Ports to invest in the ECT project. जब ईस्टर्न टर्मिनल की बात हो रही थी तब अडानी को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अप्रूव कर दिया था, पर अब जब वेस्टर्न की बात हो रही है तो देखते हैं कि भारत किसको अप्रूव करेगा। Japan is yet to name an investor, है ना। जापान अभी भी किसी भी इन्वेस्टर का नाम अभी जापान ने नहीं तय किया है, जापान बताएगा। अगर इस वेस्ट टर्मिनल में स्टेक्स की बात करें तो इंडिया और जापान के पास 85% स्टेक होगा यहाँ पे इस वेस्टर्न को कंटेनर टर्मिनल में। This is similar to the term set for Colombo International Container Terminal, है ना। कोलंबो इंटरनेशनल टर्मिनल में चाइना का 85% हिस्सेदारी है, है ना। वहाँ पर डिफरेंट ऑपरेटिंग मॉडल्स पढ़ना इंपॉर्टेंट है, है ना, इंपॉर्टेंट है, आप पढ़ सकते हैं, या नहीं तो किसी दिन मैं भी डिस्कस कर दूंगा, कोई चिंता वाली बात नहीं है, है ना। तो चाइना का है यहाँ पर 85% और भारत और, भारत और हमारा क्या नाम है, India plus plus what do you call this, Japan, है ना, जापान, तो इनका भी 85% होने वाला है जैसे चाइना का है, ठीक है बॉस। चलिए, तो इसके बाद moreover India and Japan stake in WCT is better than earlier deal on ECT where they had only 49% stake, है ना। तो जब ईस्टर्न टर्मिनल पे बात हो रही थी तो इंडिया का स्टेक सिर्फ 49% था इंडिया जापान का, अब 85% है, मतलब अब हम बेटर पोजीशन में हैं। चलिए, इसके बाद बात आती है अपॉर्चुनिटी इंडेक्स की, 2021 का अपॉर्चुनिटी इंडेक्स। तो लिंक्डइन ने बेसिकली रिलीज़ किया है अपॉर्चुनिटी इंडेक्स 2021। किसने रिलीज़ किया है? लिंक्डइन ने, ठीक है। Index focuses on the manner in which women perceive their employment opportunities, ठीक है। तो इंडेक्स फोकस करता है in manner in which women perceive their employment opportunities, मतलब विमेन के लिए जो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल है उसकी बात कर रहे हैं यहाँ पे। फर्दर जो अपॉर्चुनिटी इंडेक्स है, है ना, ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। Opportunity index also focuses on how the gender gap is slowing down, है ना, the career progress of working women. किस प्रकार से जेंडर गैप की वजह से कैरियर प्रोग्रेस स्लो हो रहा है वर्किंग वुमेन का, ठीक है भाई, इतनी बात तो समझ में आ गई। जो लिंक्डइन अपॉर्चुनिटी इंडेक्स रिसर्च है, है ना, इसको किया किसने? मार्केट रिसर्च फर्म जीएफके ने, ठीक है। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, इसको आप इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। This is not much important, you can ignore this. Countries that were included in index include Australia, China, India, Japan, Malaysia, Philippines, Singapore, है ना। तो मुख्य रूप से आप देखेंगे ये जो एशिया पैसिफिक वाला रीजन है उसके कंट्रीज़ हैं यहाँ पे, है ना, एशिया पैसिफिक के कंट्रीज़ हैं यहाँ पे मुख्य रूप से। एशिया पैसिफिक जिसको आजकल आप इंडो पैसिफिक बोलने लगे, पर इंडो पैसिफिक एक बड़ा टर्म है, और भी कंट्रीज़ आ जाएंगी उसमें। इंडिया के लिए index highlighted difference in understanding regarding the available opportunities for men and women, है ना, तो दोनों के लिए अवेलेबल अपॉर्चुनिटीज़ अलग-अलग है ऐसा कहा जा रहा है। की फाइंडिंग्स क्या है अपॉर्चुनिटी इंडेक्स के, तो impact of pandemic on women, है ना, जो कोविड पेंडेमिक है उसका इम्पैक्ट वुमेन पे कैसा रहा है, तो 9 इन 10 या लगभग 89% of women were negatively impacted by corona virus pandemic, ठीक है। जो अगर बात करें प्रमोशंस फॉर वुमेन की, तो as many as 85% women in India have missed out promotion, है ना, 85% महिलाओं को प्रमोशन इसलिए नहीं मिला क्योंकि वो महिलाएं थी, है ना, अगर पुरुष होते तो प्रमोशन मिल जाता। तो महिलाओं को बड़ी जिम्मेदारी नहीं दी जा रही, है ना, महिलाओं को बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ देने से बच रहे हैं, सो that, अब इसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं, बड़े सारे का-, कारण हो सकते हैं कि भैया कल को वो अपने किड्स को मैनेज करने लगेंगी तो अपने काम पे कम टाइम देंगी, घर को मैनेज करेंगी तो काम को कम टाइम देंगी, इन कारणों की वजह से, है ना। This is significantly higher than regional average of 60%, है ना। तो अगर पूरे क्षेत्र को देखा जाए, इस क्षेत्र को, तो 60% महिलाओं को पदोन्नति यानी कि प्रमोशन नहीं मिला। पर अगर हम बात करें कहाँ की, इंडिया की, तो लगभग लगभग 85% वुमेन्स को पदोन्नति नहीं मिला, मतलब इंडिया इस मामले में थोड़ा पीछे है। अदर चैलेंजेस क्या है faced by Indian women, fewer opportunities and lower pay structure than men, है ना, कम अपॉर्चुनिटीज़ हैं, पे स्ट्रक्चर जो है वो लो है, lack of time and family responsibilities, ठीक है, lack of time and family responsibilities, lack of guidance through networks, ठीक, वर्क प्लेस डिस्क्रिमिनेशन, वर्क प्लेस का भी डिस्क्रिमिनेशन झेलना पड़ रहा है इनको because of house hold responsibilities. तो इन सारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है विमेन को, ठीक है। अब भैया इसके लिए करें तो करें क्या, what needs to be done, है ना, इसके लिए आखिर करें तो करें क्या। तो government have to provide greater flexibility to women, है ना, गवर्नमेंट को यहाँ पर वुमेन को क्या प्रोवाइड करना पड़ेगा, ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी, है ना, ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करना पड़ेगा, ठीक है, सो that उनका भी ग्रोथ हो सके, वो भी अपना ग्रोथ कर सकें। पार्ट टाइम फ्लेक्सिबल शेड्यूल्स और मैटरनिटी लीव जो है, अगर ऐसा चीज़ें प्रोवाइड करते हैं तो इससे विमेन का पार्टिसिपेशन वर्कफोर्स में बढ़ेगा और अल्टीमेटली जो है जीडीपी बढ़ेगा भारत का, ठीक है। There should be new opportunities for women, women के लिए नए अपॉर्चुनिटीज़ होने चाहिए सो that वो अपने आप को अपस्किल कर सकें और लर्न कर सकें क्या लेबर मार्केट के skills. It can help organisations attract, hire and retain more female talent, ठीक है बॉस।
चलिए, तो ये हो गई बात। प्रीलिम्स ओरिएंटेड क्या चीज़ें हैं यहाँ पर, आइए उसको भी देख लेते हैं। प्रीलिम्स ओरिएंटेड में सबसे पहला अपडेट है कि संसद टीवी है ना, संसद टीवी क्या है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अनाउंस कर दिया कि जो लोकसभा टीवी है और जो राज्यसभा टीवी है दोनों को मर्ज कर दिया जाएगा, है ना, बोथ will be merged, है ना, मर्ज करके बना दिया जाएगा संसद टीवी। तो लोकसभा टीवी ऑपरेशन में कब से, 2006 से ऑपरेशन में है और ये फर्स्ट पार्लियामेंट्री चैनल था भारत का, है ना। लोकसभा टीवी राज्यसभा टीवी से ज़्यादा पहले आया है, भले ही आज आर एस टीवी ज़्यादा पॉपुलर है, ठीक है, पर 2006 से लोकसभा टीवी ऑपरेशनल है। L S TV was brain child of former Lok Sabha speaker Somnath Chatterjee, है ना। किसका ब्रेन चाइल्ड था ये? सोमनाथ चटर्जी साहब, जो पहले लोकसभा के स्पीकर रह चुके हैं उनका। He brought the idea of a 24/7 parliamentary channel, है ना, 24 घंटे सातों दिन 365 डेज एक संसदीय चैनल का आइडिया उनका था, to to familiarise citizens with the functioning of parliament, कि भारत के नागरिक भी पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स के साथ परिचित हो सके, इस ऑब्जेक्टिव के साथ ये शुरू किया गया था। ठीक है बॉस, अब यहाँ पर नोट करने योग्य कुछ बातें हैं। क्या बातें हैं? बोले before the L S T V started functioning as a channel, है ना, few selected parliamentary proceedings had been televised since 1989। ठीक है, बोले कि before L S T V started functioning as a channel, कुछ पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स जो है वो टीवी पर 89 से दिखाने शुरू किए गए थे, पर 2006 के बाद आफ्टर 2006 एक डेडिकेटेड चैनल बना दिया गया जो था लोकसभा चैनल। ठीक है, दूसरा चैनल आया जो उसका नाम है राज्यसभा चैनल, राज्यसभा टीवी, जो आप में से काफ़ी सारे लोग देखते भी हैं, 2011 में शुरू किया गया था। ये टेलीकास्ट कर रहा था लाइव प्रोसीडिंग राज्यसभा की, है ना। It also brings analysis of parliamentary affairs, provides a platform for knowledge based programs. तो नॉलेज बेस्ड प्रोग्राम तो आपको पता ही है, इंडिया एंड द वर्ल्ड जो प्रोग्राम होता है, इंडिया एंड वर्ल्ड, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है सिविल सर्विसेज preparation के लिए भी। आप में से काफ़ी सारे लोग देखते होंगे, नहीं देखते हैं तो देखना शुरू कर सकते हैं। ठीक है, the budget of R S T V is bigger than that of L S T V, है ना। आर एस टी वी का बजट जो है वो एल एस टी वी से ज़्यादा है। Union budget allocates funds for running the channel, है ना। फंड कहाँ से आता है? यूनियन बजट से, केंद्रीय बजट से आता है। ठीक, ठीक है boss. The R S T V also employs more people than L S T V. Obviously बात है भैया, आर एस टी वी का बजट ज़्यादा है, है ना, आर एस टी वी का बजट ज़्यादा है और एल एस टी वी का बजट कम है, तो भैया बजट ज़्यादा है तो लोग भी ज़्यादा काम करेंगे, ज़्यादा प्रोग्राम्स भी होंगे, है ना, जाहिर सी बात है।
चलिए आगे बात कर रहे हैं हम मर्जर की। किस चीज़ के मर्जर की? लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी के मर्जर की, है ना। 2019 में दरअसल इन 2019 एक कमेटी सेटअप की गई थी फॉर्मर प्रसार भारती चेयरमैन सूर्य प्रकाश जी के अंदर, है ना। तो इस कमेटी को ये दायित्व दिया गया था 2019 में कि वो इस बात को देखें कि दोनों चैनल को मर्ज किया जा सकता है क्या, क्या फिजिबिलिटी है, है ना, व्हाट इज़ द फिजिबिलिटी, क्या स्कोप है, फिजिबिलिटी और स्कोप देखें जरा, ठीक है। तो मर्जर को किस लिए किया जा रहा है कि डुप्लीकेसी ऑफ एफर्ट्स ना हो, कि सेम चीज़ के लिए आर एस टी वी भी कोशिश कर रहा है, है ना, कि भैया पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग से लोगों को हम फैमिलियर करवा सकें, सेम चीज़ के लिए एल एस टी वी भी काम कर रहा है। तो डुप्लीकेशन ऑफ एफर्ट्स के बदले, है ना, ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा, डुप्लीकेशन ऑफ एफर्ट्स के बदले क्या करने की कोशिश हो रही है, इंटीग्रेशन ऑफ एफर्ट्स, है ना, इंटीग्रेशन ऑफ एफर्ट्स, ठीक है, समझ गए, इंटीग्रेशन ऑफ एफर्ट, ठीक है। तो मुद्दे की बात ध्यान रखिएगा, डुप्लीकेशन को ख़त्म करना है और इंटीग्रेशन करना है, सो that integration से क्या होगा, इंटीग्रेशन से जो आउटपुट है वो एनहांस हो जाएगा, आउटपुट एनहांस हो जाएगा, मतलब प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी भाई साहब, प्रोडक्टिविटी, ठीक है, प्रोडक्टिविटी विल इंक्रीज, और गवर्नमेंट के किसी प्लेटफॉर्म की प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी तो उससे दिक्कत क्या है भाई साहब, बढ़िया बात है ना। वैसे भी आर एस टी वी जो है वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, आर एस टी वी का परफॉर्मेंस, इसका जो व्यूअरशिप है, ये सारी चीज़ें अच्छी हैं, ठीक है बॉस। तो एक बात तो ये हो गई, चलिए आगे चलते हैं। सूर्य प्रकाश पैनल, है ना, जिस पैनल की अभी हम बात कर रहे थे, जिस कमेटी की हम अभी बात कर रहे थे, सूर्य प्रकाश पैनल जो है उनके बारे में थोड़ी सी बातें जान लेते हैं। कमेटी ने सजेस्ट किया कि a merged Sansad TV should have two separate channels, है ना, संसद टीवी होगा और संसद टीवी के दो सेपरेट चैनल होंगे, संसद एक और संसद दो। एक चैनल जो है वो टेलीकास्ट करेगा लाइव प्रोसीडिंग लोकसभा की, है ना, जो अदर चैनल है वो टेलीकास्ट करेगा लाइव प्रोसीडिंग राज्यसभा की, है ना। मतलब ध्यान से समझने की कोशिश करना, वन चैनल है ना, अ, मतलब, अ, एक संसद टीवी है पर उसके चैनल दो होंगे, संसद वन संसद टू, ठीक है। तो आप बोलेंगे सर फिर एक का मतलब क्या हुआ? एक का मतलब ये हुआ कि भैया जितना स्टाफ है वो दोनों का एक हो जाएगा, तो एफर्ट्स है ना एक ही जगह पर लगेंगे, इंटीग्रेटेड मैनर में लगेंगे, है ना, कोहेसिव मैनर में लगेंगे। जब पार्लियामेंट सत्र में नहीं होगा, when parliament is not in session, तो जो फर्स्ट चैनल है वो क्या करेगा, वो एयर करेगा हिंदी कंटेंट और सेकंड चैनल जो है वो इंग्लिश कंटेंट एयर करेगा। समझ में आई? तो पहला चैनल हिंदी में कंटेंट देगा और दूसरा चैनल इंग्लिश में कंटेंट देगा। जिस प्रकार से आने वाले दिनों में मैं आपके लिए हिंदी में भी कंटेंट लाने वाला हूँ, है ना, और वो भी एक नए चैनल पे, ठीक है, जुड़े रहिएगा, कुछ नया आने वाला है, कुछ चटपटा आने वाला है, मज़ा आएगा आपको, है ना।
चलिए बॉस, तो this will result in better branding and increased viewership of Sansad TV, ठीक है। तो ब्रांडिंग भी अच्छी हो पाएगी और व्यूअरशिप भी बढ़िया होगा। चलिए बॉस, समझ गए, आगे चलते हैं। अगला अपडेट है हिमालयन सीरो से संबंधित, ठीक है। समझ में आ रही है सारी बातें सभी को? सर हम उम्मीद पे नहीं जिद पे जीते हैं। अरे गजब भैया। सर इसके नोट्स कहाँ मिलेंगे? डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक है, at the rate Aarohan one, है ना, Aarohan वन, वहाँ पे आपको इसके क्या मिल जाएंगे, पीडीएफ वगैरह मिल जाएंगे। अनघा कह रही है sir my father says hats off to your efforts and dedication, thank you Anagha. Good evening sir जी, कैसे हो आप? मैं बढ़िया हूँ जी, आप कैसे हैं? चलिए तो भैया बात कर रहे हैं हिमालयन सीरो की। हिमालयन सीरो आप इस फोटो में देख सकते हैं, तो बकरी जैसी लग रही है ना आपको, है ना। तो मानस टाइगर रिजर्व जो है आसाम का, है ना, मानस रिवर के साइड में, वहाँ पे हिमालयन सीरो को स्पॉट किया गया है। हिमालयन सीरो जो है वो मेनलैंड सीरो का एक सब स्पीशीज़ है, है ना, उप प्रजाति है, मतलब सब स्पीशीज़ मतलब उप प्रजाति, है ना, उप प्रजाति, ठीक है, उप प्रजाति है। चलिए, तो it resembles cross between goat and a donkey, cow and a pig, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या-क्या देखने को मिल रहा है, जैसे अगर आप फेस देखेंगे तो आपको कैसा दिखेगा, फेस देखेंगे तो आपको फेस देख के थोड़ा बकरी और, है ना, गोट का, सॉरी बकरी और, अ, काउ का मिक्स सा देखने को मिलेगा, है ना। आप पूंछ देखेंगे तो आपको पूंछ कैसा दिखेगा, देखो पिग जैसा पूंछ है, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या है, बॉडी देखोगे तो थोड़ा, है ना, डोंकी जैसा लगेगा। तो काफ़ी यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है, एक कन्फ्लुएंस देखने को मिल रहा है। तो आज ही मैं एक स्टूडेंट को इंटरव्यू की तैयारी करवा रहा था, तो उसके फादर का घर है अजमेर, है ना, उसके फादर का घर है अजमेर। तो हम, उसने बोला सर अजमेर के बारे में क्या पढ़ूँ, तो मैंने बोला Ajmer is basically a place of cultural confluence, है ना। तो <laughs> ये वही कन्फ्लुएंस याद आ गया मुझे इस जानवर को देखकर, है ना, इस प्राणी को देखकर कन्फ्लुएंस याद आ गया, इस प्राणी में कन्फ्लुएंस है भाई साहब, ठीक है। तो स्पीशीज़ की अगर बात करें तो काफ़ी, है ना, there are several species of serows in the world, काफ़ी सारे स्पीसीज़ हैं और इनमें से सारे के सारे एशिया में पाए जाते हैं। पर हिमालयन सीरो जो है वो सिर्फ और सिर्फ, जाहिर सी बात है, हिमालयन में मिल, हिमालयन रीजन में मिलता है। बोले तो Environment Ecology के टर्म में बोले तो एंडेमिक है ये, है ना, this is endemic to Himalayan region, ठीक है बॉस, समझ में आ गई बातें। चलो फिर आगे, हैबिटेट कहाँ घर है इसका, तो हाई एल्टीट्यूड में मिलता है 2000 मीटर से 4000 मीटर के बीच, है ना, 2000 मीटर से 4000 मीटर के बीच ये मिलता है। They are known to be found in eastern, central and western Himalayas. कहाँ कहाँ पे मिलते हैं? ईस्टर्न हिमालयाज में, ठीक है, सेंट्रल में और वेस्टर्न में, ठीक है। चलिए, but not in the trans Himalayan region, मतलब जो आपका लद्दाख है, है ना, उसमें नहीं मिलेगा, काराकोरम है उसमें नहीं मिलेगा, ठीक है, तो इन जगहों पे नहीं मिलता। चलिए सर, तो ये हर्बीवोरस है भाई, बकरी है, काव है, डोंकी है, इनका है ना मिक्स टाइप का है, तो ऑब्वियसली बात है हर्बीवोरस है, घास फूस खाता है, पालक के साग खाएगा, पालक पनीर भी खा लेगा, ठीक, पर ये चिकन नहीं खाएगा। आईयूसीएन रेड लिस्ट में क्या स्टेटस है? वल्नरेबल, है ना, आईयूसीएन रेड लिस्ट में स्टेटस है वल्नरेबल। साइट्स की अगर बात करें तो साइट्स में आता है अपेंडिक्स वन में, है ना। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 की अगर बात करें तो उसके शेड्यूल वन में आता है ये, ठीक है। चलो जी, तो इतनी सारी बातें कर ली आपने और मैंने, काफ़ी है। आ जाइए, सिग्निफिकेंस क्या है? Significance of sighting of Himalayan serow, है ना, what is the significance of sighting of Himalayan serow? तो Himalayan serow has been spotted for first time in Manas tiger reserve, है ना, पहली बार के लिए कहाँ स्पॉट किया गया है? मानस टाइगर रिजर्व में, और एनीवेयर एल्स इन आसाम, ठीक, आसाम में या मानस टाइगर रिजर्व में पहली बार मिला है। However this does not mean कि animal never visited Assam forest before, है ना, पर ऐसा नहीं कह सकते कि भैया आसाम में, है ना, पहले नहीं था, ठीक। तो the sightings of these rare animals and birds are due to better access to remote parts of the protected area, ठीक है। चलिए, तो अब बस इसीलिए देख पा रहे हैं क्योंकि हमारा एक्सेस जो है वो ज़्यादा बढ़िया हो गया है जो रिजर्व फॉरेस्ट है उनके रिमोटेस्ट पार्ट तक, ठीक है, बाकी कोई ख़ास बात नहीं है। Other rare animals and birds, है ना, sighted recently in Manas park are कौन कौन से? ब्लैक नेक्ड क्रेन, है ना, critically endangered white bellied heron, ये सारे हैं यहाँ पर, ठीक। चलिए, तो यहाँ की बात आप समझ गए। अब चलते हैं आगे, अब चलते हैं आगे। मानस नेशनल पार्क, है ना, मानस नेशनल पार्क, थोड़ी जानकारी इसके बारे में भी ले लीजिए बालक, है ना, इसको क्यों छोड़ना है। तो मानस नेशनल पार्क जो है वो UNESCO protected world heritage site है, है ना, एक प्रोजेक्ट टाइगर के अंदर भी आता है, ये टाइगर रिजर्व भी है, एलिफेंट रिजर्व भी है और बायोस्फीयर रिजर्व तो खैर है ही है। मतलब बायोडाइवर्सिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ज़्यादा हाई बायोडाइवर्सिटी यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। लोकेशन की बात करें तो हिमालयाज़ के फुटहिल्स में पाया जाता है ये, आसाम में, है ना, कंटिगुअस है ये royal Manas national park in Bhutan, और भूटान में भी है, है ना, भूटान में भी मानस नेशनल पार्क है, मतलब वो भूटान का नेशनल है, इंडिया का नेशनल नहीं, और इंडिया की साइड भी है। इन दोनों को मिला के क्या बोलते हैं, इन दोनों को बोलते हैं मिलाकर ट्रांस, अरे भैया आजा आजा आजा, रेड कलर आ जाओ, ये इन दोनों को मिलाकर बोलते हैं ट्रांस, है ना, ट्रांस मानस ट्रांस मानस प्रोटेक्टेड नहीं सॉरी ट्रांस मानस कंजर्वेशन एरिया, है ना, ट्रामका, ठीक है। तो in short it is called as Tramka, trans Manas conservation area. तो ओरिजिन, इस नेम का ओरिजिन कहाँ से आता है? The name of the park is originated from the Manas river. Manas river का के चारों तरफ, मतलब, अ, मानस रिवर जो है वो यहाँ से बेसिकली फ्लो होता है। आप कह सकते हैं कि ये जो फॉरेस्ट है मानस नेशनल पार्क का, है ना, ये हम इसको बोलते हैं Environment के टर्म्स में प्राइमरी बायोम, है ना। किसी भी नदी के साइड में जो वेजिटेशन हो, जो फॉरेस्ट हो, है ना, जैसे कि, अ, एग्जाम्पल के तौर पे, अ, अमेज़न रेन फॉरेस्ट है, है ना, अमेज़न रेन फॉरेस्ट है। अमेज़न रेन फॉरेस्ट का एक्चुअल नाम थोड़ी ना अमेज़न रेन फॉरेस्ट है, एक्चुअल नाम है उसका सेल्वास, है ना, सेल्वास। तो मैं क्या बोलूँगा कि Selvas is the primary biome of Amazon, ठीक है, Selvas is the primary biome of Amazon. उसी प्रकार से, आ, जो मानस नेशनल पार्क है ये बायोम है किसका? ये बायोम है मानस रिवर का। चलिए बॉस, सिग्निफिकेंस क्या है? Park is known for rare and endangered endemic wild life, जैसे कि Assam rooted, Assam roofed turtle, hispid hare, है ना, गोल्डन लंगूर, पिग्मी हॉग, ठीक। It is also famous for its population of wild water buffalo, तो वाइल्ड वाटर बफेलो के लिए भी फेमस है भाई साहब। चलिए बेहद इंपॉर्टेंट हो गया फिर तो ये। अगर मैं बात करूँ ह्यूमन हिस्ट्री की, है ना, ह्यूमन हिस्ट्री की बात करें, पगरंग, है ना, is only forest village located in core of Manas national park, है ना। तो पगरंग जो है वो इकलौता ऐसा विलेज है जो बिल्कुल मानस नेशनल पार्क के कोर इलाके में स्थित है। अब बड़े मजे की बात है भाई साहब, जनरली साधारणतः किसी भी फॉरेस्ट के कोर में, मतलब अगर वो नेशनल पार्क है तो कोर में बिल्कुल भी आपको किसी प्रकार का गांव वाँव नहीं मिलता, है ना। तो apart from this village 56 more villages surrounded the park, है ना। तो 56 विलेजेस हैं इस पार्क को सराउंड करते हुए, घेरते हुए। Many more fringe villages are directly और इनडायरेक्टली डिपेंडेंट ऑन पार्क। ये सब जो है पार्क पर डिपेंडेंट हैं, सब के सब पार्क पर डिपेंडेंट है। रिवर की बात करें तो Manas river flows through the west of the park, है ना। Manas is major tributary of Brahmaputra river. River is named after the serpent goddess Manasa, है ना। तो सरपेंट गॉडेस मतलब, सरपेंट गॉडेस का क्या मतलब है भाई, जल्दी बताओ। सरपेंट मतलब सांप, है ना, तो नागिन देवी, ठीक है, मानसा। चलिए तो ये थे बॉस आज के करंट अपडेट्स। हम कल फिर मिलेंगे सुबह सात बजे, और current affairs के लिए कल शाम को मिलेंगे। सारी क्लासेस अपनी शेड्यूल के हिसाब से चलेंगी। एक सेशन हम लोग आजकल फोर पी एम पे भी कर रहे हैं, आप वो भी अटेंड कर सकते हैं। फोर पी एम पे छोटा सा एक बीस मिनट के आसपास का सेशन करते हैं, तो आप वो भी अटेंड कर सकते हैं। चलिए बॉस, आज के सेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं। और this is the schedule. Unacademy Subscription पे आज से यानी कि तीन तारीख से बैच शुरू हुआ है, आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। कंप्लीट सिलेबस कवरेज है, इंडिया के बेस्ट एडुकेटर्स पढ़ा रहे हैं। DNLIVE कोड है, टेन परसेंट का डिस्काउंट है। फी स्ट्रक्चर यहाँ पे मेंशनड है, वन ईयर का ये है, टू ईयर का ये है, थ्री ईयर का ये है। कोड लगाना है क्या, DNLIVE आपको पता ही है, और फिर हो जाएगा फ़ी ऐसा। चलिए, तो जल्दी ही हम इस क्लास को दो पार्ट्स में डिवाइड करने वाले हैं, है ना। जल्दी हम इस क्लास को दो पार्ट में डिवाइड करने वाले हैं, और ये क्लास अब से हिंदी वालों के लिए भी होगा आने वाले कुछ दिनों में। तो दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। मॉर्निंग में सिर्फ current affairs करेंगे और इवनिंग में एडिटोरियल करेंगे, ठीक है। तो ये क्लास दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगी बॉस। अब इवनिंग में एडिटोरियल, मॉर्निंग में current affairs, इस प्रकार से दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगी। I hope you guys will like it. और हिंदी इंग्लिश दोनों के लिए रहेगी, हिंदी वालों के लिए और इंग्लिश वालों के लिए, दोनों के लिए रहेगी, ठीक है। चलें तो फिर आज के लिए यहीं पे रुकते हैं और बाकी कल मिलेंगे आपसे। Bye bye everyone, take care, happy studying, let's crack it. I hope you guys will like the idea. सुबह current affairs तो 45 से 50 मिनट्स में जल्दी जल्दी सब निपटा लेंगे, है ना। सो that आप current affairs पे सुबह सुबह ज़्यादा टाइम ना दें। 45 मिनट्स में कोशिश करेंगे ख़त्म करने की। आ, आठ बजे रखेंगे, एट ए एम पे, और फिर इवनिंग में करंट एडिटोरियल रखेंगे नाइन पी एम पे, नाइन पी एम पे एडिटोरियल, ठीक है। चलिए, तो that's all for now and we will meet again, we will talk, ठीक है। चलिए, बाय बाय एवरीवन।